नमस्कार दोस्तों, Jovial Study के इस प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। और पिछले वीडियो में हम लोग ने सिलेबस के बारे में डिस्कस किया था और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे संख्या तथा अक्षर श्रृंखला के बारे में। ठीक है, तो जैसा कि आपको दिख रहा है कि संख्या तथा अक्षर श्रृंखला, ये दो तरीके इसके क्वेश्चन बनते हैं। सबसे पहली बात करें हम लोग कि पहले मैं हम आपको पढ़ाएंगे संख्या श्रृंखला के बारे में, और जो दूसरा रहेगा तो उसमें करेंगे हम लोग अक्षर श्रृंखला के बारे में डिस्कस। ठीक है, तो पहले की अगर हम लोग बात करें तो संख्या श्रृंखला अगर हम लोग देखें, इसी को हम लोग कहते हैं नंबर सीरीज। इसे इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं नंबर सीरीज़। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें आपको इम्पोर्टेंट हैं तो और कैसे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, तो उनके बारे में हम बताएंगे तो किस तरह पर आधारित प्रश्न होंगे इसके। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जब भी आप संख्या श्रृंखला के प्रश्न देखें या नंबर सीरीज के आप क्वेश्चन देखें तो सबसे पहले हम लोगों को करना क्या है, तीन चार बातों को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले हम लोग करेंगे कि कहीं उसमें जोड़ या घटाना तो नहीं है, या उसका हम क्या करेंगे, डिफरेंस ले लेंगे या हम लोग अंतर कर लेंगे उसका। तो जब हम लोग डिफरेंस या अंतर करेंगे तो उसमें पता चल जाएगा या तो कुछ प्लस हो रहा होगा या कुछ माइनस हो रहा होगा। तो सबसे पहले चीज़ हम लोग ये देखेंगे कि हमें करना क्या होगा कि अंतर करना होगा नंबर सीरीज़ के क्वेश्चन पे। अगर देखिए अंतर कब करेंगे वो भी एक इंपॉर्टेंट बात है कि अंतर कब करेंगे कि हम देखिए जब अगर आपका डिफरेंस बहुत कम है, डिफरेंस कम है, जैसे कि अगर हम एक बात एग्जांपल लें, जैसे इसी की हम बात करें कि सबसे पहले हमने लिया तीन, फिर लिया पाँच, फिर इसके बाद लिया सात। ठीक है, एक छोटा सा एग्जाम्पल है कि इसके बाद क्या आएगा। तो अगर हमने देखा कि डिफरेंस बहुत ही कम है इनके बीच में, तीन है, फिर इसके बाद पाँच है, फिर इसके बाद सात है, तो आपको जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं डिफरेंस और करेंगे इसका। तो हम लोगों ने देखा कि दो दो का डिफरेंस चल रहा है, तो अगले वाले भी जो दो का डिफरेंस लगेगा इसमें, तो देखिए संख्या प्लस में हो रही है दो, तो यहाँ पे भी प्लस दो कर देंगे तो ये जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह पे ऑब्वियसली नाइन आ जाएगा। ठीक है, तो सब डिफरेंस का मतलब आप समझ में आ गया होगा आपको कि जब नंबर सीरीज में आ, आपको अंतर कम का लगे, मतलब ज़्यादा संख्याओं में अंतर ना दिखे, तो हम लोग क्या करेंगे उसमें अंतर करेंगे। ठीक है, दूसरे चीज़ पे हम लोग ध्यान देंगे इसका, एक मिनट, दूसरे पे हम लोग ध्यान देंगे कि कहीं मल्टीप्लाई तो नहीं हो रहा है। ठीक है, मल्टीप्लाई, कहीं किसी का गुणा तो नहीं चल रहा है। जैसे कि एक एग्जाम्पल हम समझा दे रहे हैं इसके बारे में। अगर हमने एग्जाम्पल लिया चार, फिर इसके बाद हमने लिख दिया चार, फिर इसके बाद हमने लिखा आठ, फिर इसके बाद हमने लिखा चौबीस, फिर हमने आपसे पूछा कि इसके बाद क्या आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि कहीं देखिए सबसे पहले चार है, चार के बाद फिर से चार आ गया, फिर इसके बाद आठ आ गया, आठ के बाद ये चौबीस आ गया। तो कहीं ना कहीं हमें लग रहा है कि ये इधर से देखिए कि मल्टीप्लाई हो रहा है। तो फिर हमने सबसे पहले देखा कि चार का गुणा हमने अगर एक में कराया तो फिर हमें क्या प्राप्त हो गया, चार प्राप्त हो गया। अगर फिर हमने किया चार का गुणा दो में करा दिया तो क्या मिल गया हमको, आठ मिल गया। फिर हमने देखा कि आठ का गुणा हमने अगर तीन में कराया तो क्या मिला हमें, चौबीस मिला। तो अब आपको दिख गया है कि एक का गुणा हो रहा है पहले, फिर दो का हो रहा है, फिर तीन का हो रहा है, फिर अगला क्या करेंगे हम लोग, चार का गुणा करा देंगे। तो जैसे ही हम लोग चार का गुणा कराएंगे तो यहाँ पे आ जाएगा नाइन्टी सिक्स। तो इस तरीके से हम लोग देखेंगे कहीं गुणा हो रहा है या कहीं डिवाइड तो नहीं हो रहा है, यानी कि कहीं भाग तो नहीं जा रहा। अगर ये सीरीज हम लोग उल्टी लिख दें, जैसे सपोज मान के चलिए इसी वाली सीरीज को हम लोग लिख देते हैं नाइन्टी सिक्स, फिर इसके बाद ट्वेंटी फोर, फिर एट, फिर फोर और फिर इधर पे क्वेश्चन मार्क लगा दिया। तो सबसे पहले हम लोग अगर ऐसा कुछ भी है तो हम लोग उल्टे से चलेंगे, ठीक है। अगर डिवाइड नहीं करना, नहीं पता चल रहा कि ये कैसे आया है, तो फिर हम लोग उल्टे से चलेंगे। यहाँ पे अगर गुणा होगा चार दूनी आठ, ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, भाग हो जाएगा। तो यहाँ पे समझ में आया कि अगर या तो यहाँ पे गुणा कर दो, यहाँ आठ में दो का भाग दे देंगे तो चार आ जाएगा। फिर इसमें ऐसे ही करेंगे तो देखिए आठ तीन चौबीस होता है, या चौबीस में तीन का डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। ऐसे ही इसमें करेंगे कि इसमें देखिए दो हो गया, तीन हो गया, फिर इसमें क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, चौबीस चौको छियानवे, तो इसमें चार का डिवाइड कर देंगे। तो हम लोग ने यहाँ देखा कि ये घटते क्रम में जा रहा है कि चार है, फिर इसके बाद तीन से डिवाइड हुआ, फिर इसके बाद दो से डिवाइड हुआ। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है किससे डिवाइड करेंगे हम लोग, एक से डिवाइड करेंगे। तो इसका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा, चार बनेगा, ठीक है। तो ये दो टॉपिक आपको हमने पॉइंट क्लियर किए हैं कि डिफरेंस कैसे करेंगे, डिफरेंस वाले क्वेश्चन, और मल्टीप्लाई और डिवाइड वाले कैसे करेंगे, ठीक है। अब हम लोग तीसरे चीज़ पे आएंगे, कहीं संख्याओं का वर्ग तो नहीं हो रहा है, ये भी आपको देखना पड़ेगा। अगर इसका एग्जाम्पल की अगर हम लोग बात करेंगे तो एक, फिर मैंने लिख दिया चार, नौ, सोलह, फिर पूछ लिया गया आपसे कि आगे वाला क्या डिजिट आएगी। तो यहाँ पे हमने देखा क्या कि एक जो है एक का वर्ग होता है। यहाँ पे देखा जो चार आया है, चार किसका वर्ग होता है, दो का वर्ग होता है। फिर हम नाइन की, नौ की बात करेंगे तो ये किसका वर्ग होगा, तीन का वर्ग होगा। सोलह की बात करेंगे तो सोलह किसका वर्ग होता है, चार का वर्ग होगा।
तो जाहिर सी बात है जब एक है, दो है, तीन है, चार है, तो अगला वाला क्या होगा, पाँच का वर्ग होगा। और पाँच का वर्ग जो होता है वो कौन क्या होता है, पच्चीस। तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह जो आएगा वो आएगा पच्चीस। तो हम लोगों ने ये देखा कि वर्ग वाले क्वेश्चन कैसे करेंगे। तो अभी देखना एक क्वेश्चन और ऐसे लगेगा इसमें, जैसे सपोज मान लीजिए हमने किया कि दो, ठीक है, फिर इसके बाद हमने किया तीन, फिर हम लोगों ने देखा कि भाई दो हो गया, तीन हो गया, फिर हमने किया सेवन, मतलब सात कर दिया, फिर सात के बाद हमने किया सोलह, ठीक है, फिर आगे वाला आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जा रहा है कि क्वेश्चन मार्क में बताइए क्या होगा। एक एग्जाम्पल ले रहे हैं ज़्यादा, ठीक है। तो अभी देखिए हमने डिफरेंस देखा कि इसमें एक का आया, तो सबसे पहले हम लोगों को डिफरेंस ही लेना है। फिर इसमें डिफरेंस देखा कि क्या है, चार का आया, फिर देखा डिफरेंस कि किसका आया, नौ का आया, फिर अगला वाला आपसे पूछा गया। तो जो डिफरेंस आया वो किसी ना किसी का वर्ग है। जैसे एक का वर्ग क्या हो जाएगा, एक ही हो जाएगा इधर पे, तो जो चार आया वो किसका वर्ग हो गया, दो का वर्ग हो गया। ऐसी नौ आया वो तीन का वर्ग हो गया। तो आगे वाले में किसका ऐड करना पड़ेगा हम लोगों को, चार का वर्ग, यानी कि सोलह को। तो जैसे ही हम लोग चार के वर्ग यानी कि सोलह को ऐड करते हैं तो आंसर आपका बनता है थर्टी टू। तो इस तरीके से हम लोग वर्ग को तैयार करेंगे, वर्ग के टॉपिक को। अब चौथी चीज़ की हम लोग बात करेंगे कि देखिए वर्ग या वर्गमूल और लिख लीजिए, इसमें कहीं वर्गमूल भी लग जाता है इसमें, ठीक है। अब हम चौथी चीज़ की बात करेंगे घन या घनमूल का, ठीक है। तो सबसे पहले इसके एग्जाम्पल भी समझ लेते हैं कि पहले दिया गया आपको मान लीजिए आठ, फिर दिया गया सत्ताईस, फिर चौंसठ, फिर एग्जाम्पल मान लीजिए कि इसका क्वेश्चन मार्क पूछा गया है कि क्या आएगा। तो हमने देखा कि ये आठ जो है वो दो का क्यूब होता है, सत्ताईस जो है तीन का क्यूब होता है, और चौंसठ जो है चार का क्यूब होता है। तो जाहिर सी बात है कि आगे वाला जो आंसर होगा जो आपका क्वेश्चन मार्क की जगह है तो वो होगा पाँच का क्यूब, और जो कि होता क्या है एक सौ पच्चीस। तो इसका आंसर जो बनेगा वो एक सौ पच्चीस बनेगा। तो ये जो चार चीज़ें हैं आपको लेके चलनी पड़ेंगी। सबसे पहले आप बात करेंगे डिफरेंस और अंतर, मतलब जो डिफरेंस या इसको अंतर कह सकते हैं हम लोग। तो इसमें पता चल जाएगा कि आपकी कुछ ना कुछ ऐड हो रहा होगा या माइनस हो रहा होगा। फिर दूसरी चीज़ हम लोग देखेंगे मल्टीप्लाई एंड डिवाइड, मतलब कहीं ना कहीं इसका में गुणा हो रहा होगा किसी भी संख्या का। अगर डिफरेंस ज़्यादा है तो मल्टीप्लाई कैसे देखेंगे हम लोग कि अगर आपका डिफरेंस बढ़ता जा रहा है और ज़्यादा संख्या में बढ़ता जा रहा है तो वहीं वहाँ या तो मल्टीप्लाई हो रहा होगा, या अगर वो डिफरेंस कम होता चला जा रहा है ज़्यादा संख्या में तो वो वहाँ पे डिवाइड होता जा रहा होगा, ठीक है। तीसरी चीज़ हम लोग देखते हैं वर्ग या वर्गमूल, कहीं ना कहीं उसमें वर्ग लग रहा होगा या वर्गमूल लग रहा होगा।
चौथी चीज़ हम लोग देखेंगे घन या घनमूल, ठीक है। तो ये जो चार चीज़ें हैं आपको बहुत ही अच्छे से प्रैक्टिस करनी होगी इन पे, ठीक है। अब आगे देखते हैं इसके क्वेश्चन को। तो पहले क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो पहले है सात, फिर है ग्यारह, फिर है उन्नीस, फिर इसके बाद है पैंतीस, इसके बाद पूछा गया कि इसके बाद संख्या कौन सी आएगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि सात है, फिर ग्यारह है, फिर उन्नीस है, फिर पैंतीस है, तो हमें डिफरेंस ज़्यादा नहीं दिख रहा है, तो इसमें हम लोग या तो कुछ जुड़ रहा है तो जुड़ ही रहा है क्योंकि ये प्लस होता जा रहा है। अब सात में कितना जोड़ देंगे कि ग्यारह हो जाए, तो हमें पता चला कि यहाँ पे फोर हो जाएगा प्लस का। फिर ग्यारह में कितना जोड़े उन्नीस हो जाएगा, तो इसमें प्लस का आठ। फिर उन्नीस में कितना जोड़ें कि पैंतीस हो जाए, तो यहाँ पे जो निकल के आया वो है प्लस का सोलह। फिर पैंतीस में कितना जोड़ें कि क्वेश्चन मार्क, मतलब कौन सी डिजिट आएगी यहाँ पे, ये आपको निकालना है। तो इसको देखिए दो तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो आपको सिंपल दिख रहा होगा कि चार है, चार के बाद आठ, आठ आया है, तो यहाँ पे टू टाइम्स हुआ, दुगना हो गया, चार का दुगना करेंगे तो आठ, और आठ का दुगना करेंगे तो सोलह, और सोलह का दुगना जैसे ही करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, बत्तीस मिलेगा। अब ये देखिए यहाँ पे पैंतीस है और यहाँ पे जोड़कर बत्तीस, जो कि आपका आंसर बनाएगा कि पैंतीस में अगर हम लोग बत्तीस जोड़ें तो आंसर कितना आ जाएगा इसका, सिक्सटी सेवन। तो देखिए एक तरीका तो आपका ये हो गया। अब हम दूसरे तरीके की हम लोग बात करेंगे तो दूसरा तरीका क्या हो सकता है, देखिए अब चार है, चार को हम लोग लिख सकते हैं दो की घात दो, और आठ है, आठ को लिख सकते हैं दो की घात तीन, सोलह है और सोलह को हम लिख सकते हैं दो की घात चार, और बत्तीस है, बत्तीस तो अब हम लोगों का निकल के आया था। अब देखिए यहाँ पे देखिए दो की पावर दो, दो की पावर तीन, दो की पावर चार, तो जो अगला होगा वो होगा कौन सा, दो की पावर पाँच, जिससे आपको निकल के क्या आएगा बत्तीस। तो डायरेक्ट हम लोग वहाँ पे पैंतीस में बत्तीस जोड़ देंगे तो आंसर आपको पता है सिक्सटी सेवन। अब हम लोग देखते हैं दूसरा क्वेश्चन के बारे में, इसको इरेज कर दें। दूसरे क्वेश्चन में क्या कहा गया आपसे, पाँच ग्यारह तेईस सैंतालीस, इसके बाद पूछा गया कि क्वेश्चन मार्क क्या आएगा, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं कैसे इसको सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले वही चीज़ करेंगे कि हम लोग ये इनका देखें कितना ऐड हो रहा है। तो सबसे पहले हमें दिखा कि कितना प्लस सिक्स, फिर फिर इसके बाद 24 को अगर हम ऐड करेंगे 23 में तो सैंतालीस आ जाएगा। फिर इसके बाद आपको बताना कि कितना ऐड करें कि सैंतालीस में कि आंसर आपका निकल गया है। तो ये पिछले वीडियो जैसा ही है, पिछले क्वेश्चन जैसा ही है जो अभी हमने पिछला बताया था, ठीक है। तो जैसे आपको दिख रहा है कि सिक्स है, फिर इसके बाद ट्वेल्व हुआ, फिर ट्वेंटी फोर हुआ, तो इसके बाद क्या हुआ, तो देखिए इसका देखो छः का दुगना करेंगे तो बारह, और बारह का दुगना करेंगे तो चौबीस, और चौबीस को दुगना जैसे ही करेंगे हम लोग तो कितना प्राप्त होगा हमें, अड़तालीस प्राप्त होगा। और जो कि सैंतालीस में ऐड करेंगे तो आपका आंसर प्राप्त हो जाएगा, वो कितना हो जाएगा, नाइन्टी फाइव। तो इसको भी लगाने के दो तरीके हैं, ठीक है। तो पहला तरीका तो हमने आपको सिंपल वे में बता दिया कि भाई दुगना होता जा रहा है कि छः दुगना बारह किया, छः से दुगना किया तो बारह, और बारह से दुगना किया तो चौबीस, और चौबीस से जैसे ही दुगना किया तो अड़तालीस प्राप्त हुआ, और जो कि सैंतालीस में जोड़ने, जोड़ देंगे तो इसमें नाइन्टी फाइव प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। अब दूसरा तरीका क्या था इसका, वो समझ लीजिए कि अगर हम लोग पाँच में दो का गुणा करें और प्लस वन करें तो पाँच दूनी दस और एक कितना हुआ, ग्यारह हुआ। अब ऐसे ही अगर हम इसमें करें कि दो का गुणा और प्लस का वन, तो यहाँ से भी हम लोगों को प्राप्त होता है कि ग्यारह दूनी बाईस और एक तेईस हो गया। अब इसमें भी हम लोग करेंगे दो का गुणा प्लस वन, तो इससे भी हम लोगों को क्या पड़ रहा, देखिए तेईस दूनी छियालीस और एक सैंतालीस। ऐसे ही इसमें भी करेंगे हम लोग कि दो का गुणा और फिर एक जोड़ देंगे उसमें, तो सैंतालीस दूनी होता है चौरानवे, चौरानवे में जैसे ही हम लोग एक जोड़ेंगे तो आंसर आपका 95 निकल के आएगा, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन में देखिए क्या है कि दो है, तीन है, सात है, सोलह है, बत्तीस है, फिर इसके बाद दिया गया है सत्ता सत्तावन, फिर क्वेश्चन मार्क, ठीक है। तो सबसे पहले इसको हम समझेंगे कैसे इसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले वही तरीका कि क्या इसका डिफरेंस चल रहा है। तो दो से तीन हुआ यानी कि कितना, प्लस वन, तीन से सात हुआ यानी कि प्लस का फोर, सात से सोलह हुआ तो प्लस का नाइन, सोलह से बत्तीस हुआ तो प्लस का सोलह, बत्तीस से सत्तावन हुआ तो यानी कि प्लस का ट्वेंटी फाइव, और आगे क्या होगा कि आपका आंसर आ जाए।
ठीक है, तो सबसे पहले हमने देखा था, आपको बता चुके हैं उन पॉइंटों के बारे में कि कहीं ना कहीं स्क्वायर वाला इसमें प्रोसेस चल रही है। तो अब देखिए ज़रा, एक है, फिर चार है, फिर नौ है, सोलह और पच्चीस। दिमाग में थोड़ा सा थोड़ा सा घूमने लगा कि हाँ ये स्क्वायर है किसी संख्या के। तो अभी हमने देखा कि एक जो स्क्वायर है वो है एक का, चार किसका स्क्वायर है, दो का स्क्वायर है। नौ की अगर हम लोग बात करें तो वो किसका स्क्वायर है, तीन का स्क्वायर है। सोलह की बात करें हम लोग तो किसका स्क्वायर है, चार का स्क्वायर है। और अगर हम लोग पच्चीस की बात करें तो कितने का स्क्वायर है, पाँच का स्क्वायर है। और फिर इसके बाद कौन सा आ जाएगा, छः का स्क्वायर, यानी कि छत्तीस, यानी कि इसका जो आंसर बनेगा आपका तिरानवे। ठीक है, तो आपने देखा कि इस तरीके से हम लोग इसको सॉल्यूशन सॉल्व करेंगे। और देखिए जो आप प्रैक्टिस करेंगे जितनी से ज़्यादा से ज़्यादा, उस उसमें क्या होगा कि आपको पता चलता रहेगा कि इसमें क्या प्रोसेस चल रही है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको मैं दो क्वेश्चन घर से दे रहा हूँ लगाने के लिए, और फिर देखते हैं आप सॉल्व कर पाते हैं कि नहीं। तो पहला क्वेश्चन है कि आठ तेरह अट्ठाईस तिरपन अट्ठासी, फिर इसके बाद है क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क की जगह बताना है कि क्या आएगा। दूसरा क्वेश्चन आपको दे रहा हूँ। पहला देखिए क्या है इसमें, छः पंद्रह अट्ठाईस पैंतालीस छियासठ और आगे है क्वेश्चन मार्क। तो आप इन दोनों क्वेश्चनों को सॉल्व कीजिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसको हम डिफाइन कर देंगे इसको, इन दोनों क्वेश्चनों को। ठीक है, थैंक यू।